जितना भी आप लोगों के प्यार का मैं धन्यवाद करूँ उतना कम है। दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। कल मैंने आपको पार्क में बैठ के फाइव मिनट स्टोरी सुनाई और आपसे कहा कि सोचा थोड़ी देर धूप में बैठ जाऊँ और बैठ कर मूँगफली खा लूँ, पर ध्यान दिया कि मूँगफली घर में नहीं है। तो फिर आज मैं देवा के साथ बाहर गई, फिर मुझे याद आया कि अरे हम लोग तो सौ सेर दान भी कर रहे हैं, तो मूँगफली तो दान ही नहीं की थी अभी तक। तो मैं अपने घर के लिए मूँगफली खरीद कर ले आई हूँ, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया। पूजा, किसने भेजी है हमें मूँगफली? आज आप में से किसी ने आ, मुझे मूँगफली भेजी है और आपकी अंकिता मैम जी, आपके आपकी ये मूंगफली का पैकेट मुझे मिल गया है, क्योंकि मैंने आपसे कहा घर में मूंगफली नहीं है, लेकिन ये मूंगफली धूप में बैठकर खाने वाली नहीं है डियर, ये पोहे में डालकर खाने वाली है, तो मैं इसे पोहे में इस्तेमाल कर लूँगी। लेकिन आपने मेरे बारे में इतना सोचा कि मैम के पास मूंगफली नहीं है और आपने मेरे लिए अमेज़ोन से मूंगफली भेज दी, इसके लिए दिल से थैंक यू. ये आप लोगों का प्यार ही तो है जो मुझे इतनी ताकत और शक्ति देता है। आज आपको एक मज़ेदार कहानी सुनाती हूँ, आप बीती कहानी सुनाती हूँ, ये मेरे साथ है। एक दिन किसी जगह से मैं गुज़र रही थी, तो बहुत जल्दी में थी, आपको पता है मैं सुबह जल्दी उठती हूँ, तो मुझे वहाँ एक सब्जी वाला मिला, तो मैंने उससे सब्जी ले ली और देखा तो उसका नेचर बहुत अच्छा था, उसके पास बहुत फ्रेश सब्जी थी, तो फिर मैं उसी से रोज़ सब्जी लेने लगी। एक दिन मैं उसके पास सब्जी लेने गई तो मैं बहुत जल्दी में थी, मेरा टीवी शूट था, ये नवरात्रों की बात है। तो मैंने उससे कहा कि आप मुझे जो है फटाफट से पाँच किलो मटर दे दो और जो भी पैसे हैं बता दो। तो उसने मुझसे कहा कि ये नौ सौ रुपये बनते हैं आपके, आप नौ सौ रुपये दे दो। मैंने उसे नौ सौ रुपये दे दिए। मैं थोड़ा और आगे गई तो मुझे याद आया कि मुझे सलाद पत्ता लेना था और सलाद पत्ता तो मैंने लिया ही नहीं था। तो मैं एक सब्जी वाले के पास रुकी, मैंने उसे कहा भैया सलाद पत्ता दे दो। उसने मुझे सलाद पत्ता दिया, मैंने उसे सौ रुपये दे दिए। तो जब उसने मेरा पीछे का दरवाज़ा खोल के सलाद पत्ता रखा तो उसने मुझसे पूछा मैम आपने मटर कितने रुपये किलो लिए हैं? तो मुझे सडनली याद आया, मैंने कहा क्यों अच्छे नहीं है मटर? तो उसने बोला नहीं मटर बहुत अच्छे हैं, पर कितने रुपये किलो लिए हैं? तो मैंने तो उसने मुझसे नॉर्मली पूछ लिया मैम सलाद पत्ता रखते हो कि मैम मटर कितने रुपए किलो लिया? तो मैंने बोला एक सौ साठ रुपये किलो। तो उसने बोला मैम मटर का भाव सिर्फ चालीस रुपये है, किसने आपको एक सौ साठ रुपये का दे दिया? मैंने कहा अच्छा, लेकिन जिससे मैं सब्जी लेती हूँ वो व्यक्ति ऐसा नहीं कर सकता। तो उन्होंने बोला ऐसा ही आप एक बार कॉल करो। मैं जल्दी में थी, मुझे टीवी के शो पे जाना था, आपको पता है नवरात्रों में मेरा शो चल रहा था। तो मैंने उसे शो के बाद कॉल किया, मैंने कहा हाँ भाई मटर कितने रुपये किलो है? बोला एक सौ साठ रुपये। मैंने कहा लेकिन मार्केट में तो मटर चालीस रुपये किलो है, तुमने एक सौ साठ रुपये मुझे कैसे लगाए? तो उसने मुझे बोला किसने बोला आपको? मैंने कहा अपने बगल वाले सब्जी वाले से ही पूछ लो कितने रुपए हैं, मैंने तीन चार जगह पूछा है। नहीं मैम ये ना पंजाब के मटर नहीं हैं, ये राजस्थान के मटर हैं। मैंने कहा क्या मोहर लगी होती है कि पंजाब के हैं राजस्थान के मटर तो मटर ही होते हैं। तो वो शर्मिंदा हुआ, उसने दस मिनट बाद मुझे फिर फ़ोन किया, मैंने उसकी अपनी बात रखकर फ़ोन काट दिया। उसने मुझे बहुत सॉरी बोला, मुझसे माफ़ी मांगी और मुझसे बोला पता नहीं मैम कैसे गलती से मेरे मुँह से एक सौ साठ निकल गया और एक्चुअली मटर चालीस रुपये किलो ही है, लेकिन मेरा मटर मैं आपको साठ रुपये देता क्योंकि मेरा मटर थोड़ा अच्छा क्वालिटी का है, उसमें दाना ख़राब नहीं निकलेगा। मैंने उसे कुछ नहीं बोला, उसका नंबर ब्लॉक कर दिया और चुप हो गई। दो दिन बाद उसने किसी और नंबर से कॉल किया और कॉल करके मुझे बहुत बहुत बार सॉरी बोला और बोला, मैं गरीब हूँ, मेरे बच्चों के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए। मैंने उसे अनब्लॉक किया, उसे एक प्यारा सा कॉल किया और बोला कि देखो भाई, कोई बात नहीं तो मेरे बच्चे जैसे it's okay. लेकिन कोई इंसान अगर गाड़ी रोकता है और आप पे बहुत विश्वास करता है सुबह सुबह आपके पास आता है और ये आप सोचते हो कि मैडम तो गाड़ी से उतरती ही नहीं है और मैडम फटाफट बोलते हैं, दो किलो ये दे दो दो किलो ये दे दो दो किलो ये दे दो और आप सामान दे देते हो, किसी को धोखा मत दो। क्योंकि आपको अगर ऐसा लगता है कि ये तो सोने के अंडे देने वाली मुर्गी हैं, मैडम जी गाड़ी में आई, लेके चली गई, इसे एक ही बार कर दो। वो दिन है, आज का दिन है, मैं उस सब्ज़ी की दुकान पर दोबारा सब्ज़ी लेने नहीं गई। तो मुझे आज बैठे बैठे जहन में ये मूँगफली के बात पर मटर की बात याद आई। तो मैंने सोचा मैं अपनी ये कहानी आज आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी और इससे आपको सबक मिलेगा कि वाकई में ज़िंदगी अब उस पैनल पर पहुँच गई है कि अंधविश्वास करने की ज़रूरत नहीं है और अगर आपके ऊपर और सुबह सुबह आपके पास कोई अच्छा ग्राहक आ रहा है और डेली आ रहा है तो उसे भगवान का रूप समझिए, उसके साथ किसी तरह का धोखा मत कीजिए, क्योंकि धोखा चाहे कुछ भी हो, केतु के साल में पकड़ा ज़रूर जाएगा। कमेंट्स में जय माता दी लिखेगा, अपना अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा। एक बार फिर से मूंगफली भेजने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you, love you all. कहानी कैसी लगी ज़रूर बताइए।